आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं jk uphaar एप्लीकेशन के बारे में। jk uphaar एप्लीकेशन में आप किस तरह से registration कर सकते हैं, जो न्यू यूज़र हैं वो किस तरह से जो है आप अपना registration कर सकते हैं। तो registration करने के लिए आपको जो है jk uphaar एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी और एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए आपको प्ले स्टोर पे चले जाना है। प्ले स्टोर पे जाने के बाद आपको टाइप करना है jk uphaar। जैसे कि आप यहाँ पर स्क्रीन में देख सकते हैं, मैं थोड़ा इसको बड़ा कर देता हूँ। ये हमारी प्ले स्टोर की एप्लीकेशन ओपन है और हमने जो है यहाँ पे सर्च किया है jk uphaar और यहाँ पर जो है हमारे सामने jk uphaar की एप्लीकेशन आ चुकी है। मेरे फ़ोन में ऑलरेडी पहले से इंस्टॉल है तो मेरे में ओपन का बटन आ रहा है और आपके में अगर इंस्टॉल नहीं होगी तो यहाँ पे जो है इंस्टॉल नाउ का बटन आएगा। तो आप जो है इस पर क्लिक करके इसको इंस्टॉल करें। उसके बाद में जो है आप जब एप्लीकेशन ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का जो है वो एप्लीकेशन का फ्रंट पेज आएगा। तो इसमें जो है registration करने के लिए आपको जो है यूज़र registration वाले बटन पे क्लिक करना है। मैं जो हूँ यूज़र registration वाले बटन पे क्लिक कर लेता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं सिलेक्ट यूज़र टाइप, जेके कंपनी की तरफ से जो है अभी एप्लीकेशन का यूज़र इंटरफेस जो है वो चेंज कर दिया गया है। तो अभी जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं select user type, stockist, retailer और पेंटर और कॉन्ट्रैक्टर। तो आप जिस कैटेगरी में, अगर आप पेंटर हैं तो पेंटर वाला ऑप्शन सिलेक्ट करें और अगर आप कॉन्ट्रैक्टर हैं तो कॉन्ट्रैक्टर वाला जो है आप ऑप्शन सिलेक्ट करें। और अगर आप जो है मतलब जेके सीमेंट या मतलब जो है जेके के प्रोडक्ट अगर आप सेल करते हैं, रिटेलर वाला ऑप्शन जो है आपको सिलेक्ट करना है। अभी जो है हम यहाँ पे ऑप्शन सिलेक्ट करते हैं पेंटर वाला, क्योंकि हम जो है पेंटर का registration करने वाले हैं। और यहाँ पर जो है आपको फर्स्ट नेम अपना एंटर करना है। जैसे कि मैं अपना यहाँ पे फर्स्ट नेम एंटर कर लेता हूँ मोहम्मद। और यहाँ पे जो है आप अगर मिडिल नेम डालना चाहते हैं तो मिडिल नेम डाल सकते हैं, लेकिन मिडिल नेम जो है अब वही डालें जैसे कि शिव कुमार शर्मा। तो ये जो है मतलब मिडिल नेम जो है वो कुमार अगर यहाँ पे आ रहा है तो वो आ, आप यहाँ पे डाल सकते हैं। लेकिन अगर आपका जो है नाम है शिव कुमार या सतीश कुमार, तो सतीश जो है आपको फर्स्ट नेम में डालना है और लास्ट नेम में डालना है आपको कुमार। ठीक है, मैं तो यहाँ पे डाल लेता हूँ मोहम्मद अज़ीम। तो मेरा नाम है मोहम्मद अज़ीम, तो मैं यहाँ फर्स्ट नेम में डालता हूँ मोहम्मद और लास्ट नेम में डालता हूँ अज़ीम। उसके बाद जो है आपको यहाँ से अपना जेंडर जो है वो सिलेक्ट कर लेना है। मैंने जो है अपना जेंडर वो सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद जो है यहाँ पे हमें अपना मोबाइल नंबर जो है वो एंटर करना है। यहाँ पे जो है आप अल्टरनेट मोबाइल नंबर भी आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन जो है ये आप मैंडेटरी नहीं है कि इसको जो है आपको फिलअप ही करना है। लेकिन अगर आपके पास मंडेट अल्टरनेट नंबर है तो आप जो है उसको डाल सकते हैं। अगर आपके पास दो नंबर हैं तो आप उसको डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मैं जो हूँ यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी ऐड कर लेता हूँ।
मैंने जो है अपनी ईमेल आईडी जो है वो फिलअप कर ली है। ईमेल आईडी फिलअप करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं डेट ऑफ बर्थ वाला ऑप्शन जो है वो आ रहा है। तो मैं जो हूँ यहाँ से अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेता हूँ। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के लिए मैं जो हूँ यहाँ से जाता हूँ इसमें। मैंने जो है डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर ली है। डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करने के बाद आप नीचे ऑप्शन देख सकते हैं I am a wood more painter. तो आप जो है इसको चाहे तो यस कर सकते हैं या नो कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं जो हूँ इसको यस कर लेता हूँ। मैरिटल स्टेटस, आप शादीशुदा हैं या नहीं हैं, तो वो जो है आप सिंगल रखें या मैरिड रखें, जैसा आप हैं वो आपकी चॉइस है। तो मैं यहाँ पे सिंगल कर लेता हूँ। मैरिटल स्टेटस के बाद आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं, यहाँ पे आ रहा है आईडी टाइप। आईडी टाइप के अंदर जो है आपको अपनी एक आईडी सिलेक्ट करनी है। जैसे कि यहाँ पे पहले से ही तीन आईडी दी हुई है, ड्राइविंग लाइसेंस या वोटर आईडी या पैन कार्ड। तो यहाँ पे जो है ना तीन आईडी दी हुई है। इन तीन आईडी के अंदर से जो भी आपके पास है उस आईडी को जो है आपको सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद में जो आईडी का नंबर है वो आपको यहाँ पे फिलअप करना है। तो मैं जो हूँ आईडी का नंबर यहाँ पे फिलअप कर लेता हूँ। मैंने जो है आईडी का नंबर भी यहाँ पे फिलअप कर लिया है। उसके बाद में जो ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे आ रहा है अपलोड आईडी वाला ऑप्शन, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हमें इस पर क्लिक करके जो है अपलोड आईडी यहाँ से जो है अपनी आईडी सिलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद में जो है आपको यहाँ पे फिलअप करना है करंट एड्रेस। जो आज जहाँ कहीं भी आप रह कर के काम कर रहे हैं तो वहाँ का जो है आपको एड्रेस डालना है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने जो है यहाँ पे अपना एड्रेस सिलेक्ट कर लिया है। अब नीचे जो है परमानेंट एड्रेस यहाँ पे शो कर रहा है। अगर आपका यही परमानेंट एड्रेस है, अगर आप यहाँ पे लोकल हैं तो आप जो है यही परमानेंट एड्रेस दें, और अगर आप कहीं बाहर से हैं और देहरादून में रह के काम कर रहे हैं तो यहाँ पे जो है आप अपना परमानेंट एड्रेस के अंदर जो है आपको जो है अपना वही एड्रेस देना है जहाँ के आप रहने वाले हैं, ठीक है। और ये जो है लो करंट एड्रेस के अंदर आपको वो एड्रेस देना है जहाँ पे आप रह रहे हैं। तो मैं जो हूँ इसको सेम कर लेता हूँ। उसके बाद में जो हूँ मैं टर्म्स एंड कंडीशन को जो है ये यस करूँगा। और अगर आपके नंबर पे व्हाट्सअप आईडी बनी हुई है तो आपको जो ये यहाँ पे चेक बॉक्स दिख रहा है इसको यस करना है, और अगर नहीं है तो आपको नो करना है, ठीक है। तो मेरे केस में जो है इस नंबर पे व्हाट्सअप है, लेकिन मैं जो हूँ इनकी कोई भी अपडेट व्हाट्सअप पे नहीं चाहता, तो मैं जो हूँ इसको नो कर दूँगा। उसके बाद में जो है मैंने सारी इन्फॉर्मेशन भर दी है। उसके बाद जो है मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा गेट ओटीपी। जो गेट ओटीपी वाला बटन यहाँ पे शो हो रहा है, मैं इस वाले बटन पे क्लिक करूँगा। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो मेरे पास में जो है एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को जो है मुझे यहाँ पे फिलअप करना है।
मैंने जो है अपना ओटीपी एंटर करने के बाद में जो है सबमिट पे क्लिक किया। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरी जो registration रिक्वेस्ट है वो जो है एक्सेप्टेड कर ली गई है। registration रिक्वेस्ट एक्सेप्ट होने के बाद में आपको जो है एप्लीकेशन को बंद कर देना है। उसके बाद में रीओपन करना है और अपने मोबाइल नंबर से लॉगिन करना है। मोबाइल नंबर से लॉगिन करने के लिए मोबाइल नंबर लॉगिन वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। मैं जो हूँ मोबाइल नंबर एंटर कर लेता हूँ। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद में गेट ओटीपी वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप गेट ओटीपी वाले बटन पे क्लिक करते हैं तो आपके जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पे जो है आपके एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को जो है आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। आपको ओटीपी एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद में जो है आपको सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करते हैं तो आपका जो अकाउंट है वो लॉगिन हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं कि मेरा अकाउंट जो है वो लॉगिन हो चुका है। आपको जो है घबराना नहीं है, अकाउंट अप्रूव होने के लिए 24 से 48 घंटे का टाइम लगता है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपनी एक और नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।